हरे कृष्णा, राधे राधे आप सभी को मेरे चैनल में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम बताएंगे कि हिंदू धर्म में पीपल के पूजन का महत्व क्यों बताया गया है। हमने अक्सर देखा है कि लोग पीपल पर जल चढ़ाते हैं व उसकी परिक्रमा करते हैं। शनिवार के दिन पीपल के पूजन का विशेष महत्व बताया गया है, पर इसके पीछे का कारण क्या है, आज हम आपको यह बताएंगे। गीता में भगवान श्री कृष्ण स्वयं कहते हैं, अश्वत्थः सर्ववृक्षाणाम, अर्थात मैं सब वृक्षों में पीपल का वृक्ष हूँ। इस कथन में उन्होंने अपने आप को पीपल के वृक्ष के समान ही घोषित किया है। पद्म पुराण के अनुसार पीपल का वृक्ष भगवान विष्णु का रूप है, इसलिए इसे धार्मिक क्षेत्र में श्रेष्ठ देव वृक्ष की पदवी मिली है और इसका विधिवत पूजन आरंभ हुआ है। हिंदू धर्म में अनेक अवसरों पर पीपल की पूजा का विधान है। सोमवती अमावस्या के दिन पीपल के वृक्ष में साक्षात भगवान विष्णु एवं लक्ष्मी का वास होता है। पुराणों में पीपल का बड़ा महत्व बताया गया है। कहा जाता है पीपल की जड़ में विष्णु, तने में केशव, शाखाओं में नारायण, पत्तों में भगवान श्री हरि और फल में सब देवताओं से युक्त अच्युत सदा निवास करते हैं। यह वृक्ष मूर्तिमान श्री विष्णु स्वरूप है। महात्मा पुरुष इस वृक्ष के पुण्यमय फल की सेवा करते हैं। इसका गुणों से युक्त और कामनादायक आश्रय मनुष्य के हजारों पापों का नाश करने वाला है। पद्म पुराण के अनुसार पीपल को प्रणाम करने और उसकी परिक्रमा करने से आयु लंबी होती है। जो व्यक्ति इस वृक्ष को पानी देता है वह सभी पापों से छुटकारा पाकर स्वर्ग को जाता है। पीपल में पितरों का वास भी माना गया है। इसमें सब तीर्थों का निवास होता है, इसलिए मुंडन आदि संस्कार पीपल के नीचे करवाने का प्रचलन है। वहीं बात की जाए महिलाओं की, तो महिलाओं में यह विश्वास है कि पीपल की निरंतर पूजा अर्चना व परिक्रमा करके जल चढ़ाते रहने से संतान की प्राप्ति होती है, पुत्र उत्पन्न होता है, पुण्य मिलता है व अदृश्य आत्माएं तृप्त होकर सहायक बन जाती हैं। कामना पूर्ति के लिए पीपल के तने पर सूत लपेटने की भी परंपरा है। पीपल की जड़ में शनिवार को जल चढ़ाने और दीपक जलाने से अनेक प्रकार के कष्टों का निवारण होता है। शनि की जब साढ़े साती की दशा होती है तो लोग पीपल के वृक्ष का पूजन और परिक्रमा करते हैं, क्योंकि भगवान कृष्ण के अनुसार शनि की छाया इस पर रहती है। इसकी छाया यज्ञ, हवन, पूजा पाठ, पुराण कथा आदि के लिए श्रेष्ठ मानी गई है। पीपल के पत्तों से शुभ काम में बंधनमान भी बनाए जाते हैं। धार्मिक श्रद्धालु लोग इसे मंदिर परिसर में अवश्य लगाते हैं।
सूर्योदय से पूर्व पीपल पर दरिद्रता का अधिकार होता है और सूर्योदय के बाद लक्ष्मी का अधिकार होता है, इसलिए सूर्योदय से पहले इसकी पूजा करना निषेध किया गया है। इसके वृक्ष को काटना या नष्ट करना ब्रह्म हत्या के तुल्य माना जाता है। रात में इस वृक्ष के नीचे सोना अशुभ माना जाता है। वहीं वैज्ञानिक दृष्टि से देखा जाए तो पीपल रात दिन निरंतर 24 घंटे ऑक्सीजन देने वाला एकमात्र अद्भुत वृक्ष है। इसके निकट रहने से प्राण शक्ति बढ़ती है। इसकी छाया गर्मियों में ठंडी और सर्दियों में गर्म रहती है। इसके अलावा पीपल के पत्ते, फल आदि में औषधीय गुण रहने के कारण यह रोगनाशक भी होता है।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को आज ही लाइक व सब्सक्राइब ज़रूर करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल पाएँ। तब तक के लिए धन्यवाद।